हेलो स्टूडेंट, स्वागत है हमारे चैनल पर आपका। हम आपके लिए लेकर आए हैं एक प्रेरक प्रसंग जिसमें आवश्यकता से अधिक धन का संचय या किसी भी चीज़ का संचय हमें नहीं करना चाहिए। यदि हमारे पास कोई चीज़ आवश्यकता से अधिक है या हमारी ज़रूरत से अधिक है तो हमें उसे दान के रूप में देना भी चाहिए। तो शुरू करते हैं हम इस प्रेरक प्रसंग या कहानी को। एक बार राजा भोज एक जंगल के रास्ते से कहीं जा रहे थे। साथ में उनके राजकवि धनपाल भी थे। जंगल में उनको विशाल बरगद का पेड़ दिखाई दिया, जिस पर एक बहुत बड़ा मधुमक्खियों का छत्ता लगा था। वह शहद के भार से गिरने ही जैसा लग रहा था, यानी कि उसमें इतना ज़्यादा शहद हो गया था बच्चों कि वो गिरने वाला है ऐसा लग रहा था। राजा ने उस छत्ते को ध्यान से देखा, उन्हें मधुमक्खियाँ अपने हाथ पैर रगड़ती हुई दिखाई दी। उन्होंने राजकवि से इसका कारण पूछा तो राजकवि बोला, मधुमक्खियों ने पूरे जीवन शहद का केवल संचय किया है, संचय यानी इकट्ठा किया है, कभी किसी को दान नहीं किया, जबकि दान की महिमा प्राचीन समय से ही है। जिन राजा महाराजाओं ने दान किया है उनका नाम आज भी अमर है, लेकिन जिन्होंने अपार संपदा होने पर भी दान नहीं किया उनका कोई नाम नहीं है। उन्हीं की तरह ये मधुमक्खियां हैं जिन्होंने कभी कोई दान नहीं किया। अब इनके द्वारा संचित शहद गिरने जा रहा है तो इन्हें अफसोस हो रहा है और इस कारण से ये अपने हाथ पैर घिस रही हैं। कहने का तात्पर्य यह है कि आवश्यकता से अधिक संचय करना दुखों का कारण बनता है। जैसे मधुमक्खियों को दुख हो रहा था अपने शहद के गिर जाने का, इसी तरह से आवश्यकता से अधिक अगर हम धन संचय करेंगे तो वह भी हमारे दुखों का कारण बनेगा। तो इसलिए स्टूडेंट्स, हमें दान जरूर करना चाहिए। तो इस तरह की कहानियाँ आपको हमारे चैनल पर और भी मिलती रहेंगी। इस तरह की कहानियों को देखने के लिए आप हमारे चैनल को पहले सब्सक्राइब करें और अपने दोस्तों के साथ में, अपने रिश्तेदारों के साथ में शेयर भी करें ताकि वो भी इन कहानियों को पढ़ सकें और समझ सकें। धन्यवाद।